दोस्तों IPL 2024 के लिए सभी टीमों ने अपनी अपनी तैयारी स्टार्ट कर दी है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको IPL 2024 के लिए सभी 10 टीमों का नया प्लेइंग 11 बताएंगे, यानी कि सभी टीमों के प्लेइंग 11 में कौन-कौन से नए प्लेयर इंक्लूड होंगे। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वन बाय वन सभी 10 टीमों का नया प्लेइंग 11 बता देते हैं। तो शुरुआत करेंगे राजस्थान रॉयल्स की टीम के साथ। तो इस टीम के प्लेइंग 11 में ओपन करेंगे यशस्वी जायसवाल और जॉस बटलर, तीसरे नंबर पे पडिक्कल देखने को मिलेंगे, चौथे नंबर पे कप्तान संजू सैमसन, पांचवें नंबर पे सिमरन हेटमायर और छठवें नंबर के लिए ये टीम ऑक्शन से बेन स्टोक्स को खरीद सकती है। इसके बाद सातवें नंबर पे इस टीम के फिनिशर ध्रुव जुरेल, आठवें नंबर पे रविचंद्रन अश्विन, नौवें नंबर पे ट्रेंट बोल्ट, दसवें नंबर पे प्रसिद्ध कृष्णा का वापसी होगा और ग्यारहवें नंबर पे यजुवेंद्र चहल देखने को मिलेंगे। इसके बाद इस लिस्ट की दूसरी बड़ी टीम है गुजरात टाइटंस की टीम और जीटी के नए प्लेइंग 11 के बारे में बात करें तो इस टीम के लिए ओपन करेंगे रिद्धिमान साहा शुभमन गिल, तीसरे नंबर पे उभरते हुए बल्लेबाज साई सुदर्शन देखने को मिलेंगे। उसके बाद चौथे नंबर पे इस टीम के कप्तान यानी कि हार्दिक पांड्या देखने को मिलेंगे। पांचवें नंबर पे इस टीम के बेस्ट बैट्समैन यानी कि डेविड मिलर देखने को मिलेंगे। छठवें नंबर पे इस टीम के फिनिशर राहुल तेवटिया, सातवें नंबर पे एक और फिनिशर राशिद खान देखने को मिलेंगे। इसके बाद आठवें नंबर पे मोहित शर्मा, नौवें नंबर पे तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी, दसवें नंबर के लिए ये टीम ऑक्शन में अगर जोफ्रा आर्चर आएंगे तो उनको टारगेट करेगी, अदरवाइज लॉकी फर्ग्यूसन या फिर अल्जारी जोसेफ के साथ कंटिन्यू करेगी और ग्यारहवें नंबर पे नूर अहमद देखने को मिलेंगे। तो जीटी का प्लेइंग 11 इसी प्रकार से हो सकता है। इसके बाद तीसरी बड़ी टीम है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम और ये टीम प्लेइंग 11 में बड़ा बदलाव करके ऑक्शन में जॉनी बेयरस्टो को टारगेट कर सकती है। तो इस टीम का प्रेडिक्टेड बेस्ट प्लेइंग 11 के बारे में बात करें तो ओपन कर सकते हैं मयंक अग्रवाल और जॉनी बेयरस्टो, जहां पे बेयरस्टो अगर ऑप्शन में आएंगे तो उनको ये टीम टारगेट करेगी। तीसरे नंबर पे ये टीम राहुल त्रिपाठी को खिलाएगी। चौथे नंबर पे विकेट कीपर हेनरी क्लासेन, पांचवें नंबर पे एडन मार्करम, छठवें नंबर पे अब्दुल समद देखने को मिलेंगे, सातवें नंबर पे वॉशिंगटन सुंदर, आठवें नंबर पे पैट कमिंस, जिनको एज ए फास्ट बॉलर और लोअर ऑर्डर में बढ़िया बैट्समैन के रूप में ये टीम ऑक्शन में टारगेट कर सकती है। नौवें नंबर पे भुवनेश्वर कुमार, दसवें नंबर पे टी नटराजन और ग्यारहवें नंबर पे सुपर फास्ट गेंदबाज उमरान मलिक देखने को मिल सकते हैं। वहीं इस लिस्ट की अगली बड़ी टीम है कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम। और कोलकाता के प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो इस टीम के लिए ओपन कर सकते हैं रहमानुल्लाह गुरबाज और वेंकटेश अय्यर। तीसरे नंबर पे इस टीम के कैप्टन श्रेयस अय्यर की वापसी हो जाएगी जो कि कप्तानी करेंगे। चौथे नंबर पे नीतीश राणा, पांचवें नंबर पे रिंकू सिंह, छठवें नंबर पे आंद्रे रसेल, सातवें नंबर पे सुनील नारायण, अगर उनको रिटेन करती है तो उनको खिलाएगी। उसके बाद आठवें नंबर पे शार्दुल ठाकुर, हालांकि ये रिटेन होंगे इस बात के काफी कम चांस है। नौवें नंबर पे ये टीम तेज गेंदबाज कगिसो रबाडा को टारगेट कर सकती है, क्योंकि कोलकाता अपने स्क्वाड से सऊदी को बाहर करेगी और फर्ग्यूसन को बाहर करेगी, तो उनके बदले ये टीम रबाडा को खरीद सकती है। दसवें नंबर के लिए ये टीम सुपर फास्ट गेंदबाज उमरान मलिक अगर ऑप्शन का पार्ट बनेंगे तो उनको टारगेट करेगी। और ग्यारहवें नंबर पे इस टीम के स्पिनर वरुण चक्रवर्ती देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद इस लिस्ट की अगली बड़ी टीम है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम। और इस टीम के नए प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो इस टीम की तरफ से ओपन करेंगे पूर्व कप्तान विराट कोहली और करंट कप्तान फाफ डुप्लेसिस। तीसरे नंबर पर इस टीम के उभरते हुए बल्लेबाज रजत पाटीदार जो कि काफी बढ़िया बैट्समैन है, उनकी वापसी होगी। उसके बाद चौथे नंबर पे ग्लेन मैक्सवेल, पांचवें नंबर पे अनुज रावत, छठवें नंबर पे दिनेश कार्तिक और सातवें नंबर के लिए ये टीम अगर ऑप्शन में इनको वॉशिंगटन सुंदर मिले तो उनको टारगेट करेगी, अदरवाइज शहबाज अहमद या फिर हर्षल पटेल के साथ कंटिन्यू करेगी। उसके बाद आठवें नंबर के लिए ये टीम हसरंगा का इस्तेमाल करेगी और नौवें नंबर के लिए ये टीम जोश हेजलवुड का इस्तेमाल करेगी। अगर ऑप्शन में स्टार्क मिल जाए तो उनको भी इस्तेमाल कर सकती है। दसवें नंबर पे टी नटराजन जो कि अगर ऑप्शन का पार्ट बने तो उनको हंड्रेड परसेंट टारगेट करेगी। और ग्यारहवें नंबर पे इस टीम के सुपर फास्ट गेंदबाज मोहम्मद सिराज देखने को मिलने वाले हैं। इसके बाद अगली टीम है मुंबई इंडियंस की और इस टीम के नए प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो ये टीम प्लेइंग इलेवन में सिर्फ एक विदेशी स्पिनर को इंक्लूड करना चाहेगी। तो उसके बाद मुंबई का प्रेडिक्टेड प्लेइंग इलेवन इस प्रकार से हो सकता है, जहां पे ओपन कर सकते हैं कप्तान रोहित शर्मा और उनका साथ देंगे विकेट कीपर ईशान किशन। तीसरे नंबर पे सूर्य कुमार यादव, चौथे नंबर पे तिलक वर्मा, पांचवें नंबर पे कैमरन ग्रीन, छठवें नंबर पे टिम डेविड और सातवें नंबर के लिए इस टीम को अगर ऑप्शन में सुनील नारायण मिले तो उनको टारगेट करेगी, क्योंकि मुंबई इंडियंस को स्पिनर्स की तलाश है। उसके बाद आठवें नंबर पे पीयूष चावला, नौवें नंबर पे ये टीम आकाश मधवाल का इस्तेमाल करेगी। उसके बाद दसवें नंबर पे ये टीम हो सकता है कि आर्चर के साथ कंटिन्यू करे और अगर आर्चर को रिलीज कर देगी तो ऑप्शन में स्टार्क या फिर रबाडा को टारगेट करेगी। और ग्यारहवें नंबर पे आप सभी को जसप्रीत बुमराह देखने को मिलेंगे। वहीं इस लिस्ट की अगली बड़ी टीम है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम और इस टीम के प्लेइंग इलेवन में एक आध बड़ा बदलाव हो सकता है, जहां पे इस टीम के लिए ओपन करेंगे ऋतुराज गायकवाड़ और डेवॉन कॉनवे। तीसरे नंबर पे अजिंक्य रहाणे जिनको ये टीम कंटिन्यू करेगी। चौथे नंबर पे अगर पंजाब किंग्स के सैम करन ऑप्शन का पार्ट बने तो उनको टारगेट करेगी, अदरवाइज ये टीम बेन स्टोक्स के साथ ही कंटिन्यू करेगी। उसके बाद पांचवें नंबर पे इस टीम के सिक्स हिटिंग मशीन शिवम दुबे, छठवें नंबर पे मोइन अली, सातवें नंबर पे रविंद्र जडेजा, आठवें नंबर पे कप्तान महेंद्र सिंह धोनी, नौवें नंबर पे तुषार देशपांडे, दसवें नंबर पे दीपक चहर और ग्यारहवें नंबर पे इस टीम के यॉर्कर किंग मथीसा पथिराना देखने को मिलेंगे। वहीं इस लिस्ट की अगली बड़ी टीम है दिल्ली कैपिटल्स की टीम और इस टीम के प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो इस टीम की तरफ से ओपन कर सकते हैं पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर, तीसरे नंबर पे मिचेल मार्श जो कि इस टीम के तुरुप काइका है। इसके बाद चौथे नंबर पे इस टीम के कैप्टन ऋषभ पंत की वापसी होगी जो कि विकेट कीपिंग भी करके देंगे। पांचवें नंबर के लिए ये टीम ऑक्शन से बेन स्टोक्स को टारगेट कर सकती है। अगर स्टोक्स ऑक्शन का पार्टनर बने तब ये टीम रिली रूसो या फिर रोवमैन पॉवेल के साथ कंटिन्यू करेगी। उसके बाद छठवें नंबर पे अक्षर पटेल, सातवें नंबर पे अमन खान, आठवें नंबर पे ललित यादव, नौवें नंबर पे कुलदीप यादव, दसवें नंबर पे एनरिक नॉर्खिया और ग्यारहवें नंबर पे चेतन सकारिया देखने को मिलेंगे। तो दिल्ली कैपिटल्स का प्रेडिक्टेड प्लेइंग इलेवन कुछ इसी प्रकार से हो सकता है। वहीं इस लिस्ट की अगली बड़ी टीम है पंजाब किंग्स की टीम और पंजाब किंग्स के नए प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो इस टीम की तरफ से ओपन कर सकते हैं कप्तान शिखर धवन, उनका साथ देंगे जॉनी बेयरस्टो, तीसरे नंबर पे प्रभा सिमरन सिंह, चौथे नंबर पे लियाम लिविंगस्टन, पांचवें नंबर पे सैम करन अगर रिटेन हुए तो, छठवें नंबर पे जितेश शर्मा, सातवें नंबर पे शाहरुख खान, आठवें नंबर के लिए ये टीम ऑक्शन से शार्दुल ठाकुर को खरीद सकती है अगर वो ऑक्शन का पार्ट बने। उसके बाद नौवें नंबर पे राहुल चहर, दसवें नंबर के लिए ये टीम रबाडा को अगर रिटेन करेगी तो उनके साथ कंटिन्यू करेगी या फिर किसी विदेशी तेज गेंदबाज यानी कि नेथन इल्लिस के साथ कंटिन्यू कर सकती है और ग्यारहवें नंबर पे अर्शदीप सिंह देखने को मिलेंगे। वहीं इस लिस्ट की अंतिम टीम है लखनऊ सुपर जायंट की और इस टीम के नए प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो इस टीम की तरफ से ओपन करेंगे कप्तान के एल राहुल, उनका साथ देंगे क्विंटन डिकॉक। तीसरे नंबर के लिए टीम अगर ऑप्शन में राहुल त्रिपाठी आएंगे तो उनको टारगेट करेगी। चौथे नंबर पे कृणाल पांड्या, पांचवें नंबर पे मार्कस स्टोनिस, छठवें नंबर पे निकलस पूरन, सातवें नंबर पे आयुष बदोनी, आठवें नंबर पे ये टीम मार्क वुड के साथ कंटिन्यू करेगी। उसके बाद नौवें नंबर पे रवि बिश्नोई, दसवें नंबर पे आवेश खान और ग्यारहवें नंबर पे मोहसिन खान। तो सभी टीमों का प्लेइंग इलेवन कुछ इसी प्रकार से हो सकता है। आपके हिसाब से सबसे बढ़िया प्लेइंग इलेवन किस टीम का है कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।